अतिशयोक्ति, बढ़ा चढ़ा के बात कहना, किसी घटना, किसी वस्तु, किसी स्थिति की वास्तविकता को बढ़ा चढ़ा के प्रस्तुत किया जाता है, वहां पर अतिशयोक्ति अलंकार होता है। ज्यादातर रूप वर्णन में होता है, वीर रसात्मक वर्णन में होता है। रीतिकालीन कवियों ने अतिशयोक्ति अलंकार का, रीतिकाल और आपके आदिकालीन कवियों ने अतिशयोक्ति अलंकार का प्रयोग काफी अच्छे से किया है। बहुत बढ़ा चढ़ाकर लोक से ऊपर की बात की जाए, जिसको मानना थोड़ा सा अजीब सा लगे कि नहीं ये कैसे हो सकता, क्या हो सकता है, इस तरीके की वर्णन जब कविता में किए जाते हैं वहां अतिशयोक्ति अलंकार होता है। जैसे पत्रा ही तिथि पाइये वा घर के चहुपास, नित प्रति पुण्यो ही रहे आनन ओप उजास, या ओज उजास, एक ही बात है। इसका दोहा है ये, बहुत प्रसिद्ध, हाँ, बिहारी लाल का।
बिहारी का है सर।
क्या मतलब है इसका, किस चीज के बारे में अतिशयोक्ति की गई है?
नायिका के सर उज्जवल, नायिका के प्रकाश के बारे में।
नायिका के प्रकाश मतलब नायिका सोलर से चलती है।
नहीं सर, मतलब नायिका के जो सर तेज है सर, जो उसके अंगों का तेज है उसके बारे में कहा गया है कि अगर वो रहती, उसके जो चेहरे की सर चमक है उससे सर ऐसा लगता है कि पूर्णिमा है।
आनंद के ओज, हाँ, आनंद का ओज, नायिका के आनंद की उजास, उसकी ओप आभा का वर्णन जो है बिहारी ने इतना बढ़ा चढ़ा के कर दिया कि वो मानने पे ही नहीं आ रहा। मतलब साधारण शब्दों में ये कहें कि इतना फेंकना कवि के द्वारा कि वो लपेटने में नहीं आए, तो वहां पर अतिशयोक्ति अलंकार होता है। पत्रा ही तिथि पाइए वा घर के चहुपास, अगर आपके पास कैलेंडर है तभी आप एग्जैक्ट डेट का अनुमान कर सकते हैं उस नायिका के घर के आसपास अगर रहते हैं तो। बिना कैलेंडर के आपको नहीं पता चलेगा कि पूर्णिमा है कि अमावस्या है कि क्या है, कौन सी तिथि है, शुक्ल पक्ष है कि कृष्ण पक्ष है। क्यों? नित प्रति पुण्यो ही रहे, हमेशा वहां पर पूर्णिमा ही रहती है। मोहल्ले वाले बड़े खुशकिस्मत है वहां,
तो कृष्ण पक्ष तो आएगा ही नहीं, शुक्ल पक्ष ही रहेगा, फिर शुक्ल पक्ष भी चंद्रमा ही रहेगा।
बस क्योंकि वो चंद्रमा ऐसा लेके आए हैं मोहल्ले वाले कि उस नायिका के आनंद का जो ओज है, उजास है, उस उजास के कारण कभी वहां पर अंधेरा नहीं होता है।
शायद केजरीवाल जी भी दिल्ली में वैसे ही कुछ नायिकाएं लाकर रख दिए हैं, इस वजह से लाइट वाणी फ्री कर दिया है। <laughs> हाँ करेक्ट। चलिए ये सिर्फ मजाक था। नित प्रति पुण्यो ही रहे, पुण्यो मतलब पूर्णिमा, आनन ओज ओजास। अब क्या ऐसा हो सकता है? मानने में आ सकता है? नहीं। लोक व्यवहार से बाहर की बात कर रहे हैं बिहारी, इस वजह से कौन सा अलंकार हो गया? अतिशय। किसी वस्तु का, किसी घटना का, किसी परिस्थिति का वास्तविकता से बढ़ा चढ़ा के अगर वर्णन प्रस्तुत किया जाए तो वहां पर अतिशयोक्ति अलंकार होता है। जैसे मैं ये कहूं कि एक बंदे के डेढ़ सौ में से एक सौ छप्पन नंबर आए हैं डी एस एस बी Hindi में, ये क्या है? है?
सर डी एस एस बी तो नॉर्मलाइजेशन करती है तो पॉसिबल हो सकता है।
हुआ है, अतिशयोक्ति नहीं है, ये वास्तविकता है।
दस में से दो सौ दस आए हैं।
हाँ आए हैं, बिल्कुल आए, तो ये वास्तविकता है, अतिशयोक्ति नहीं है। लेकिन जनरली लोग जो है ना इसको मानेंगे नहीं, जिनको नॉर्मलाइजेशन का पता होगा क्या सिस्टम किस तरीके से है वो तो मान लेंगे, बाकी लोग नहीं मानेंगे, तो उनके लिए वो अतिशयोक्ति हो सकता है, लेकिन वास्तविक रूप से अतिशयोक्ति नहीं है। दूसरा उदाहरण देखिए, हनुमान की पूंछ में लगन पाई आग। ये लगन दो बार हो गया, ये लगन नहीं है, लग न पाई आग। लंका सिगरी जर गई भय निशाचर भाग। हनुमान जी की पूंछ में आग नहीं लग पाई, लेकिन लंका को पूरी को जला दिया। अब देखिए इसका अर्थ, अतिशयोक्ति कहाँ है? अतिशयोक्ति उस जगह पर है, पूंछ में आग लगाने की कोशिश कर रहे हैं वो, लेकिन उसके बाद भी हनुमान जी की पूंछ में आग नहीं लग पाई और पूरी लंका जल गई और निशाचर भाग गए। परिस्थिति इस प्रकार की चित्रित की गई है, वास्तविकता को मद्देनजर नहीं रखती है, बस उसको दिखाना है कि हनुमान जी इतने वीर हैं कि उन्होंने कभी अपनी पूंछ बढ़ा दी, कभी कुछ कर लिया, कभी कुछ कर लिया। उनकी पूंछ में तो आग नहीं लग पाई, लेकिन लंका को उन्होंने जला दिया। अब यहाँ लंका को जलाने का काम दोनों ने किया है, हनुमान जी ने भी किया है और निशाचरों ने भी किया है। वो डर के कारण भागे या किसी कारण से भागे, इधर उधर भागे, या पूंछ को जलाने के लिए उन्होंने पूरा घर जला दिया और एक घर के बाद दूसरे घर में आग लग गई। ये परिस्थिति भी हो सकती है। और पहली परिस्थिति भी ये, ये भी हो सकती है कि पूंछ में आग लगाई, हनुमान जी उड़े, पूरी लंका को जला दिया, खुद की पूंछ बुझाकर बैठ गए। दोनों परिस्थितियां हो सकती है। परिस्थिति का वर्णन इस तरीके से बढ़ा चढ़ाकर करना, एक पूंछ में आग नहीं लग पाई और पूरी लंका जला दी, वहां पर अतिशयोक्ति अलंकार। दूसरा सॉरी तीसरा एग्जाम्पल देखिए, धनुष उठाया ज्यों ही उसने और चढ़ाया उस पर बाण, धरा सिंधु नभ कांपे सहसा, विकल हुए जीवों के प्राण।
नायक ने जैसे ही धनुष उठाया और उस पर बाण चढ़ाया, बस इतना होते ही धरती, समुद्र, आकाश कांपने लगे सहसा, और जीवों के प्राण व्याकुल हो उठे कि अब मौत है। क्या ऐसा कोई वीर संभव है? अतिशयोक्तिपूर्ण वीरता का वर्णन है, अतः यहाँ पे अतिशयोक्ति अलंकार है। हाँ, शिव धनुष का वर्णन किया। लोक में जो बात नहीं मानने में आए, ऐसी स्थितियों का वर्णन अगर रचनाकार करता है, बढ़ा चढ़ा के वर्णन करता है, तो वहां पर अतिशयोक्ति अलंकार।